नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी न्यूज और दिन भर की तमाम खबरों के साथ मशध्धा सिंग खबरों में बात करेंगे सबसे पहले आज की सुर्खियों की जैनिसी द्वारा जुबली पार्क रोड के समय पतिक्रमन हटाव अभ्यान चलाया गया सोनारी में सरक दुरघटना में यूवगार इलाज के लिए एंजिया में कराया गया भर्ती कुल्हान चात्र संगर्स मोचा द्वारा अपने लंबित मांगो को लेकर को अपरेटिव कॉलेज परिसर में प्रदर्शन किया गया और राम नौमी पर्व को लेकर मांगो थाना चेत्र में मंदीरों को आकरशक विद्धुत सज्जा से सजा गया और सरको पर्द्धवजा लगाया गया खबरे अविस्तार से जेनसी द्वारा साक्षी जुबली पार्क रोड के समीब अतिकरमन हटावा भ्यान चलाया गया एक दिन पर वेंडरों को जेनसी द्वारा चेतावनी देने के बाद भी अतिक्रमन नहीं हटाने पर जेनसी के अधिकारियों द्वारा वेंडरों के समानों को जप्त किया गया सब्सक्रमन नहीं करना है इसे पहले लोगो नोटीस दिये गिया है कल माइकिंग किया गया था वीडियो यह सब माइकिंग हुआ है किनके दुआरे किया गया था अब पर सुबनाम अन्य राद सब्सक्रमन नहीं करना है राहुल गोराई नामक युवग घाल हो गया घटना की सूचना मिलने पर परिजनों ने घाल युवग को इलाज के लिए अमजेम अस्पताल में भरती करवाया है कहा बस्ती कहा है अलोग घाल नामक डव खेल अन तो तो ख़ड़ ब्रहु आणगे आपकर क्या नाम है जमशेदपुर में कुल्हान चात्र संगर्स मोचा ने अपने लंबित मांगो को लेकर को अपरेटिव कॉलेज पर इसर में प्रदर्शन किया इन्होंने कॉलेज के प्रचारे पर भस्ता चार कारोप लगाया है इन्होंने कहा कि कुल्हान विश्वी विद्याले की कूल पती को इस संबंद में मांग पत्र सौंपा गया था इन्होंने कहा कि इस मामले में जांच है तू जो जांच कमीटी बनी है उससे भी छात्र मोर्चा संदूस नहीं है और उसमें नए सदस्यों को जोडते हुए निस्पक्च जांच होनी चाहिए पत्र संदूस पत्र संदूस नहीं है आपको पत्र संदूस नहीं है तो हम इस से बचने का काम कर रहे हम लोगे कर आकर के सही जवाब देने का काम नहीं कर रहे है पहले इसे एक आया थे जो चेंबर में ताला लगा हुआ था और लगने के बाद हम लोगों ने यहां नोटिस चिप काया कई मुद्दे है कई प्रष्टचार के मुद्दे है जो यहां से लेकर राजभवन तक को संग्यान में है और राजभवन ने वाइस चांसलर को टीम भी बना करके दे दिया है कि इनके खिलाप में कारवाई करने के लेकिन लगबख डेड़ दो महिने से बीद जाने के बाद भी अभी तक कोई कारवाई नहीं हो पाया और जिसके ओपर आरोफ है वो खुद चेयर में बैट करके वो अ पदमुक्त किया जाता है या दूसरे कॉलेज में ट्रांसपर किया था लेकिन इनका यहां पास है तो हम लोग का एकी डिमांड है जो हम लोग के पूर में डिमांड रहा है उसका रिमांड हम लोग भेज रहे हैं बहतर गंटे के अंदर अगर इन पे कोई कारवाही नहीं हो इसमें सभी छाथ संगटन के लोग मौझूद है पपु जी है अजय जी है राहूल जी है सभी छाथ संगटन के आइडियासों के सुभाम जी है सभी लोग हमारे बैनर तर ले आकर के इस ब्रश्टाचारी प्रिंस्पल के खिलाप में अंदोलन कर रहे हैं और इनको बचाने का आकरशक विद्धुत सज्जा से सजाया गया मुख्य सड़क पर ध्वजा लगाया गया राम नौमी पर्व को लेकर मान गुथाना छेतर में अविस्थित मंदिरों को आकरशक विद्धुत सज्जा से सजाया गया वही मुख्य सड़क के दोनों और विशाल ध्वजा लगा लेकर के चेपा पूल तक हम लोगोंने हनुमान जी का ध्वजा सड़क के दोनों और लगाया है करीब अवकारी विभाग को बड़ी सफलता हात लगी है जहां उपायूत के निर्देश पर विभाग ने सित गोड़ा थाना अंतरगत बाबुडी बस्ती में संचाले थो रहे मेनी शराफ फैक्टरी का खुलासा किया है विभाग ने इस दोरान करीब 3 लाग से अधिक के नकली शराफ बरामत किये है वाइं विभाग ने नकली शराफ बनाने में परेक्ट समान और एक स्कूटी भी बरामत किये है इस संबंद में जानकारे देते वे अपकारी विभाग के निरक्चन प्रवीन कुमार प्राना ने बताया कि विभाग को लगातार गुप्त सूचना मिल रही थी कि बाबू डी बस्ती में अवैद मेनी शराफ फैक्टरी का संचालन हो रहा है जिसके बादवर्य पतादिकारियों के दिशनिर देश के आधार पर एक टीम का गठन किया गया टीम ने चापे मारी करते हुए उक्तशराफ फैक्टरी का खुलासा किया है हाला कि फैक्टरी का संचालक भागने में सफल रहा उन्होंने बताई कि चापे मारी के करब में एक स्कूटी बरामत किया गया है जिसके आधार पर संचालक की तलास की जा रही है उन्होंने बताई कि राम नौमी को देखते हुए यह अभ्यान चलाया जा रहा है जो लगातार जारी रहेगा और रामनौमी पर्व को लेकर बाजारों में जंडों की बिकरी बढ़ी बीस रुपए से लेकर दस हजार रुपए तक के जंडे बाजार में उपलब्ध है आईए आपको दिखाते हैं सिटी न्यूस के कैमरावन जाहित खान की रिपोर्ट मुन्ना जी रामनौमी पर्व को लेकर किस किस कितने कितने कीमत के जंडा है इतना बड़ा होगा अतरा महेंगा तक कैसी बिकरी होरी है लोग आ रहे हैं इधर लंगूर ने दिखाई मानफता अपने मालिक की मौत पर अंतिम्यात्रा में शामिल हुआ देखे दिल चूने वाला वीडियो सोशल मेडिया में हो रहा है तेजी से वायर शाकुलिया प्रखन के काला पाथर गाउं में एक लंगूर की आचरन से सबी लोग आश्चरिये थे गाउं के असी वर्सिये निवासी गौरांग चंद्रपाल का निधन हो गया था सुभापरी जंद्वारा शब को खटिया में रखा गया था ताकि बाहर के लोग अंतिम दर्शन कर सके ग्रामिन स्वर्गे गौरांग पाल के अंतिम दर्शन कर उनके पार्तिफ शरीर पर पुष परपित कर रहे थे और शब के अंतिम यात्रा में गाउं के लोगों के साथ सम्शान घात तक गया लंगूर के इस आचरन से गाउं के सभी लोग आश्चरे चकित थे वहें दिल को छूने वाला लंगूर का ये वीडियो सोशल मेडिया में तेजी से वाइरल हो रहा है वक्त हो चला है अब एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद कबरे और भी है तब तक के लिए देखते रहिए सिटी डे कई छुपी शदों का जोल अब हर सपना होगा पूरा जो तेरा है अधूरा और IIFL फाइनांस पे है मेरा भरोसा पूरा गोल से लेकर बिजनस, पर्सनल से लेकर होम, हर जरूरत को मिलेगा लून IIFL Finance, करता है सीधी बात हर एक इनसान का ये अधिकार है, वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़, वो भी एक काम्याब जिन्दगी गुजारे, तो फिर आप क्यों नहीं, हम आपको काम सिखा कर नौकरी के लायक बनाएंगे राब्या टेक्निकल इंस्टिटूट और प्लेस्मेंट्स कॉंसिल यहां काम सिखाने की 100% गारेंटी दी जाती है इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन QC, क्वालिटी कंट्रोल इंस्पेक्टर Electrical Technician, House and Plant CCTV Camera and Fire Alarm TIG and Arc Welding High Pressure, X-Ray Quality 6G Position Fire and Safety Engineering Mobile Crane, JCB, Excavator, Tower Crane, Grader Operator HVAC and Air Condition Technician यह दावा नहीं, वाधा है हम काम भी सिखाते हैं और नौकरी भी दिलाते हैं अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें अंतरास्टिय मान्यता प्राप्त राभ्या Technical Institute and Placements Council Approved by Government of India और देखें हमारा वेबसाइट www.rabyainstitute.in ब्रेक के बाद एक बाद फिर से मैं शद्धा सिंग आप सभी का स्वागत करती हूँ साक्षी धालबूं कलब मैदान में 30 माश को मनेगा राजिस्तान दिवस रंगरंग सांस्कृतिक कारिकरब में दिखेगी राजिस्तानी संस्कृति की झलक पूर्वी सिंग्भून जिला मालवाडी सम्मेलंद्वारा अगामी 30 मार्च गुरुवार की साम को साक्षी स्थित अगरसेन भवन के सामने धालबुम कलब मैदान में राजिस्थान दिवस धूमधाम से मनाया जाएगा इस रंगारंग सांस्कृतिक कारिक्रम के सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है जिसमें राजस्थान संस्कृती की जलक दिखेगी इस आयोजन में प्रवेश पूरी तरह नीशुल्ख है रंगारंग संस्कृतिक कारेकरम के लिए राजस्थान से कलाकार आ रहे हैं इस संबंध में मंगलवार को मारवाडी संमिलन के जिला धेक्ष मुकेश मित्तल ने साक्षी अग्रशिन भगवन में मीडिया से बातचित करते हुए आगे बताये कि आपनों राजस्थान कारेकरम का प्रमुक आकरशन कत्पुतली नाच महंदी बच्चों के लिए जुला ला आइसक्रीम, पुचका, कचोरी चार्ट, बाबा चार्ट, मंगोडी, पापर आचार, खजला के काउंटर, राजस्थानी स्टोर इत्यादी होंगे इन्होंने कारेकरम में आने वाले समाच के सभी कनमाने लोगों से बहानों की पार्किंग आम बगार मैदान में करने का नुरोद किया है ताकि किसी को भी परेशानी और सरक जाम की स्थिति नहीं हो संबार्दाता सम्मेलन में उपस्थित महासचीव, सीए विवेक चौधरी और कोशार देख्ज मोहित साने संयुक्त रूप से बताया किस आयजर में पुर्वी सिंगुम जिला के हर छेतर सहीद पड़ोसी जिला से भी हजारों की संख्या में समाच के बुजर्ग, युवा एवं नारी सक्ति शामिल होंगे उन्होंने समाच के सभी लोगों से पारंपरिक राजस्थान परेजन में आने का अनुरोद किया है उन्होंने यह भी कहा कि बच्चे, महिलाएं, पुरुष और यूगल जोडों की सर्वस्रेष्ट राजस्थानी इंद्रेष्ट पुरसकार में सम्मानित किया जाएगा आज आपनों राजस्थान कारिकरम के लिए क्रेस्ट कारिकरम लगा रहा है, हमने बुलाया है, आप सब पत्रकार बंदो आएं, आप सब का स्वाहत है 1949 को राजस्थान स्टेट का फॉर्मेशन हुआ था और उसी खुसी में दालगूं कलब मैदान में आपनों राजस्थान कारिकरम पुर्वी सिंगुं जिला मारवाडी सम्मेलन की ओर से बनाया जा रहा है इस पुरे कारिकरम में हमारे समाज के बुजुर्गन, माताए, नारी शक्ती बढ़ चणकर हिस्सा ले रही है इस पुरे कारिकरम की रूप रिखा ऐसी है कि हमने पुरी मारवाडी संस्कृती, राजस्थान संस्कृती उतारने का प्रयास किया है इस कारिक्रम की मुख्य आकर्शन है कि जो संस्क्रितिक कारिक्रम होंगे हमारे राजिस्थानी भासा में राजिस्थानी संस्क्रिती को पेश करेंगे इसमें चटपटी चीजे रखी गई है ताकि एक मारवाडी परिवार आकर वहां चार घंटे आराम से बिता कर इस पूरे मेले का आनन्द ले सके इस कारिक्रम को करने का प्रयास यह है कि हम मारवाडी संस्क्रिती अपने आने वाले जनरेशन को भी दिखाना चाहते है अपनी भाषा से अपनी जनरेशन को रूबरू कराना चाहते है language की भी वहां पे कृताब रखी गई है English to मारवाडी Hindi to मारवाडी ताकि हमारी जनरेशन हमारी मारवाडी भाषा से बहुत अच्छी तरह रूबरी हो सके मैं आपके माध्यम से अपने समाज के तमाम बंदों से से गुजारिश करता हूं आस पास के जीलों के भी मैं मारवडी समाच से गुजारिश करता हूं कि इस आपड़ो राजस्थान का रिक्रम में बढ़ चड़कर हिस्सा ले ताकि जमशेदपूर ना केवल जमशेदपूर हमारे समाज की गूंच पुरी राची से दिल्ली तक सु इसको लेकर जमशेदपूर एससपी प्रभात कुमार ने सी आई एए एवं यंग इंडिया टीम को धन्यवाद देते हुए कहा कि शहर एवं आस पास के इलाकों में लगातार बढ़ रहे सड़क दुर घटनाए एवं उससे होने वाली मौतों को लेकर इनके द्वारा सी एवं हाइवे पेट्रोलिंग वहानों में किया जाएगा एक्सिडेंटल जोन के ट्रैफिक पेट्रोलिंग गाडियों में इन्स्टॉल किया जाएगा कुछ हाइवे पेट्रोलिंग को स्ट्रेचर दिया जाएगा कुछ एक्सिडेंटल जोन के पेट्रोलिंग गाडियों मे इस्ट्रेचर रखा जाएगा ताकि आपाद काल की स्थीति में इसका परेयोग किया जा सके इस अचपने पूर्ट शुक्राइज जाना थे जाला है लोगों ने बहुत सारे जीयो पूर्जिन करके लगातारा वेरेनेस अपर शुम्राम करा है इसके हम इसके हम अगुए पकानगा चाहिने हैं और अगर कभी दोटे आपसे चाहिए और वे इनदर बेरे हों तो अपितल ह उनके उप्र कोई भी कादमी कादमी चाहिए इनकोच नहीं हो वी हो जिसके ठाने का आपके तो फॉर्स पीशित की इसके बीचान का निजिक ना तो इसके पर नाधियो जान बच से तो वाया जेफ़ती हो इससार रोग सेफ्टी वर्टिकल और है फॉर्टी ने साथ मिल्ध प इधा चांडल अनुमंडल अस्पताल में एक दिवस से स्वास्त मेला और जन किया गया है जिसमें 265 लोगों ने स्वास्त जांश कराया है वेंडिंग मशीन लगाया गया जिसका लोकारपन विधायक इचागर सवीता महतों ने किया नितरहाट पूर्ववर्ती चातर संका में सराइकला जिला से पर्थमविदार्थी रहा नितरहाट जाने के लिए 1988 बानवे में हम लोग जो महां से पास आउट चातर होते हैं लोग देश बीदेश जहां भी रहे हम लोगों ने एक उस्था बना रखी है उसका नाम है नोबाट नितरहाट पोल्ड बोई ऐसोसियेशन उसी में हमारा बैस्विश सामाधिक उत्तरदाई तीके परती गलोबल सोसल रिस्पोंसिबिलिटी में हम लोग ने माता और बहनों के लिए ये मसीन बनाई है जम शेथपूर पोट का प्रखन में स्वास्त मेले का आयोजन किया गया जिसमें काफी संख्या में लोग पहुंचे और अपना चेक उप करवाया स्वास्त मेला में समान ने रोग, ACD, आई चेक अप, मानसिक रोग, बलड चेक अप, नियमित, टिका करन, टीवी रोग्यों का पोशाहार आयूश आदी का स्टॉल लगाया गया साइब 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 स्टॉल साइब साइब स्टॉल साइब छिल्ड कोईब बहले झाल आज एक दिवस्यों प्रकंट स्वास्मलागा आईजन हमारे जरकंट सरकार की ओर से स्वास्मलागा आज़न किया गया है और इसमें हम लोगों ने सभी तरों का इस्टोल लगाए हुए हैं जैसे के सामयन उप्चार, NCD, मानसी ग्रोब, आख के लिए आई उसका है तथा पसाहर के बारे में भी जनकारी दे रहे हैं और प्रकंट स्वास्मलागा के साथ-साथ हम लोग ने आज कितना फैदा होगा इस तरह का मेला से काफी लोग बढ़ चड़के इस्टा ले रहें और फिल्ड में भी हम लोग ने सहिया, देवाल लिखन, माइकिंग, आगी कराये थे जिसके चलते दिखने को मिल रहा जादा से जादा और आगी बढ़ चड़के आ रहें और अपना हम लोग बचार के साथ साथ अपना सला भी दे रहें किस तरह से रहना है कि अपरीवानियों जन के बारे में बता रहें हैं एंसी चेकाफ हो रहा है, रूटिन इम्मुनाइशन के काम हो रहा है, सभी तरह के इस्टोर है सबसे जादा मारी किस चिसका आ रहे हैं सर? इस सामाइन रोग का ज़्यादा बिमारी है, इसमें ज़्यादा तर बच्चों भी आ रहे हैं और अपना लबाबनीत है बिस्टोपुरिस से जमशेदपुर ब्लड बैंक में टाटा स्चिल फाउंडेशन की ओर से दिया गया वाटर बोटल गिप्ट किया गया टाटा स्चिल फाउंडेशन की तरफ से वाटर बोटल हम टाटकर बच्च कर बारे हैं और यह का जना अप टाटा स्चिल फाउंडेशन अगरा है तरह से सालों पर ब्लट रूशन कैम और एक प्रयास अरभल सर्विसेश के तरफ से पिसले दूर साल से किया जा रहा है पहले भी होता था है इस बार कुछ प्रयात पैमा ने पे किया गया है हम लोगों ने अर्बन सर्विसेश को रिक्वेस्ट किया था कि गर्मी के समय हमारे उपर पास ब्लट का मेजर प्राइसिस रहता है इसलिए जब भी मेगा डोनेशन या ब्लट डोनेशन हो तो गर्मी के समय हो तो वो समय हमारे लिए ज्यादा बहतर होता है और उसी प्रयास में इन लोगों ने अर्बन सर्विसेश के तरफ से 13 तरिक और 15 तरिक को बैक टो बैक कैम कराया गया जिसमें महिलाओ का वे बहुत जादा योगदान रहा साथ ही लोगों ने 400 प्लस उनिट का कलिक्शन किया जो कि हमारे लिए एक महिने के ब्लट का लाइक होता है करिकरे 42 दिन का है तो मैक्सिम्म थैलेसेमिया पेसेंट्स को हम लोगों के ब्लट देने में आसानी होगा तो कि थालेसेमिया पेशेंट्स को हर मैंने दो यूनिट्स का रिक्वार्मेंट होता है और हम लोग उनसे रिप्लेस्मेंट की मांग नहीं करते हैं इसलिए विदाउट रिप्लेस्मेंट अगर ब्लड देना है तो गर्मी के मौसर में मैक्सिमम जदा से जदा रगदान का शिवीर का आयोजन होना जरूरी है और जिसमें टाटा स्टिल हमेशा से हमारा शेयोग करता है और ये प्रयास एक अडिस्तोल प्रयास हमारे लिए है जो हमने इनको रिक्वेस्ट भी किया है कि अगले तीर मैना बात फिर से एक क्याम करेंगे गर्मी जब पीक में रहेगा तो हम लोग के लिए कोशन का काम करता है ताकि हम लोग 12 मैंने बिना किसी रुकावट के बिना किसी क्राइसिस के हम लोग सभी को ब्लट दे पाई यह हमारा प्रयास है और इनके इनके इंटायर टीम को इस प्रयास पे शामिल होने के लिए जम्शित्पूर ब्लट सेंटर के त नवरात्री के अफसर पर बिस्टुपूर काले बाड़ी में सब्तमी का भोग वितरन किया गए, वहीं भोग वितरन लगातार तीम दिन तक चलेगी, तीस को कुमारी पूजा का भी आयोजन किया गया है अजक लेज की हो गया है वोज सारका आप तुनिया पोटो कीशत है रहत और अगया है अजक हो भी है उन तो अफारत सरकार कमीडिया है एए इससे की तो अजक के हरे श्मारी आटे ने आता नहीं है मिस्की चेनलत नहीं है कि नहीं है कि पर में धुमिने कि परदो कि अवल को जे कि अपिन आधी मिस्की नहीं है कि मेंके दिए देल पारा हो जो पाचास बोलेने तो पैंथीस था और फंदराफ बोलेने सी क्चास बोलेने शोंगाद ने टुना इनकेस्त जोनिक्त हम आरे लाने स't करेंब ऽो प्रत्वारा वाजे से पूर्णा हो गई यही है करिक्रम जो चेती दुखा पूजा के लिए लिए है भूग बितरन के क्ला दिनों प्रत्तिक दिन मतलब सब्सक्राइब तो पार बारा वजे से भूग बितरन हो रहा है all the music नवराथी शुरू हूँ वाएं बाइस तरिक से बाइस तरिक 1 ग्रत्तिक शलेगा 31 को बिश्रजन है तो चंडी पार्ट रोज हो रहा है प्लास्-कुमारी पुजा हैं आज सब्तमी के सुभा का पुजा हो चुकी है और प्लाज मी करो सब्सक्राइब कि अस्तिक निविए के संदिक्षण होता है इस सन्दी पूजा, इस सल का टाइमिंग है मतला की वा से तरपन मनें इस से के अंतिम दिन लोगों ने दो मुहानी नदी तर्द पर सुर्य को अर्ग दिया जमशेटपूर के दो मुहानी नदी तर्द पर चैती छटकाज अंतिम दिन भगवान भासकर को अर्दे ने लोगों की भीर जुटी काफी संख्या में शद्धालों ने सुर्य को अर्ग दिया को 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 अित्से धार बित्से चाज कहा बैंधा होगा गहाद्क ने मुएला पाना करा लाओर स्बस्प्रक घज च gifts के अरा ग्याड रुषत है विखदे Chiちゃष इह आप चल्थी चलोग सछिखत करते हैं विखद टो नंहीन से फुर्ता हैं श विखदी फुष्ट उघ चल्थी चल्थी चल्थ fist rail चल्थी में एो चल्थी चल्थ चल्थी चल्थ? इदर जम शेटपूर के सस्पी प्रभाद कुमार ने घाठ सिला थाना का निरिक्षन किया निरिक्षन के दोरान थाना किया भी लेखों की घंता से जाच की गई और लंबित कांडो का निस्पादन एवं सुरक्षा वैवस्था का जायजा लेते वे पदादिकारियों और कर्मियों का आवशक दिशा निर्देश भी दिये गए चलते चलते एक बार फिर सनजर डालेंगे आज की सुर्खियों पर जैनसी द्वारा जुबली पार्क रोड के समय पतिकरमन हटाव अभ्यान चलाया गया सोनारी में सरक दुर्घटना में यूवगार इलाज के लिए अंजिया में कराय गया भर्ती कुल्हान चादर संघर्स मोचा द्वारा अपने लंबित मांगो को लेकर को आपरेटिव कॉलेज परिसर में प्रदर्शन किया गया और राम नौमी पर्व को लेकर मांगो थाना चेतर में मंदीरों को आकरशक विद्धुत सज्जा से सजाया गया सरको पल्थ हजा लगाया गया और आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे कुछ नई खबरों के साथ तब तक के लिए दीजिए सिटी न्यूस की पूरी टिम को इजाज़त नमस्कार झाल